हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का vivek mishra trading में। टेस्ट मिनिस्टर हम लोग जिस कंपनी को इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Firstsource Solutions Limited है। इसके क्वार्टर थ्री के नतीजे आ गए हैं, तो कैसे आए हैं नतीजे उसको हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, इसके चार्ट पे भी बात करेंगे और जो आगे के नेक्स्ट टारगेट होंगे, बाई के पोजीशंस होगी, वो सब कुछ हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पर नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस ना हो। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं NEWS और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स के लिए। मेन रूप से आपको डिविडेंड जो होता है कंपनियों का वो वहाँ पे अपलोड होता रहता है, तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। आप जिसमें इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं या जिसमें आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं वो सारी चीज़ों का जो डिविडेंड अनाउंसमेंट होता है वो वहाँ पे मैं पोस्ट करता रहता हूँ, तो उसका लिंक वीडियो के बॉक्स में है। वीडियो को लाइक करिए क्योंकि पूरा काम वन मैन आर्मी वाला चल रहा है इधर दोस्तों, और सारे ही मतलब टेलीग्राम पे भी मैं ही आप लोगों के क्वेश्चंस के रिप्लाई करता हूँ, यहाँ पे वीडियो में भी कमेंट में भी आप लोगों के मतलब जो लोग ऐसे पूछते हैं मैं वहाँ पे भी हेल्प कर देता हूँ, तो ज्वाइन कर लीजिए जिससे मेरे मेरे को भी सपोर्ट करिए। मैंने देखा है आप लोग क्वेश्चंस पूछते हैं, जैसे अभी सीसीडी का चल रहा है, अभी जो आठ महीने पुरानी वीडियो में मैंने आप लोगों को सीसीडी का बताया था, उस टाइम पे काफ़ी लोगों ने बुरा भला उसमें कहा था, और अभी वो शेयर काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, चालीस से अस्सी रुपये गया। और चलिए अभी हम लोग उसको नहीं डिस्कस कर रहे हैं, हम लोग एफ FSL को समझ रहे हैं। तो वन फिफ्टी टू रुपीज़ नाइन्टी पैसे पे चल रहा है। अच्छा, एक और दोस्तों बात बतानी थी आप लोगों को कि आप लोग भी वैसे जो वीआईपी मेंबर हैं टेलीग्राम पे वो पूछ रहे थे, आप लोग बहुत सी कंपनियां हमको बता रहे हैं जो कि डिप में आ रखी हैं, तो उनका आप लोग ना जैसे कि अभी इसको हम हमको क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स देख रहे हैं, उसके बाद आप खरीदने के लिए जाइए, वरना बहुत बार ऐसा होता है कि आप लोग कंपनियां देखते हैं कि अरे ये तो काफ़ी डिप में आ रखी है, पर अगर कंपनी अच्छा नहीं परफॉर्म कर रही है तो वहाँ से जो आपको ग्रोथ मिलने वाली है वो ऐसे जाने के बजाय अगर अच्छे नंबर नहीं आते हैं तो वो बहुत स्लोली स्लोली जाएगी, और वो जो होगा वो मतलब आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आपका इन्वेस्टमेंट में टाइम खाएगा और रिटर्न हो सकता है कि ना भी दे और कुछ भी हो सकता है, पर चांसेस इसके ज़्यादा रहते हैं ना देने के। अगर रिजल्ट अच्छे नहीं आते तो थोड़ा कंपनी स्लो परफॉर्म करती है। अब इस पे बात करते हैं, अर्निंग पर शेयर इसकी 6.4 की चल रही है, अच्छी खासी अच्छा खासा इसका मार्केट कैपिटल है। डिविडेंड यील्ड भी जो है दोस्तों वो 1.84% चल रहा है, तो आ, कम है पर कम से कम डिविडेंड तो दे रही है। प्राइस अर्निंग रेशियो की बात करें तो 26.1 का है, तो ये ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग फाइनेंसेस को समझते हैं तो इंडियन रुपीस में दोस्तों मार्केट कैपिटल जो है इसकी वो 10,689 करोड़ की अच्छी खासी मार्केट कैपिटल आ जाती है। 200 का आप लोगों को याद होगा, मैंने आप लोगों को टारगेट भी दिया था, वो सब हिट हुए थे। फिलहाल इसमें काफ़ी डिप आ रखी है, तो समझते हैं। ऑल टाइम हाई की बात करें दोस्तों तो 243 रुपीज़ तक शेयर गया था और वो इसी रैली में गया था। प्रमोटर्स होल्डिंग की बात करें तो 53.7 परसेंट की है। रिटर्न ऑन इक्विटी 13 परसेंट का है, जो कि एक अच्छा नंबर है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयज़ जो है वो 15.6 परसेंट, वो भी ठीक नज़र आता है। पिछले 12 महीने की परफॉर्मेंस देखी जाए तो प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छा खासा चली है, सेल ग्रोथ भी अच्छा खासा चला है। इसको इग्नोर करिए क्योंकि जस्ट नंबर आए हैं तो यहाँ पे अभी रिफ्लेक्ट नहीं हुआ है डाटा। अब देखिए कैसे नतीजे आए हैं। तो अभी हम लोग देखेंगे इसमें क्वार्टरली अर्निंग रिजल्ट्स जो इस बार का आया है दिसंबर का। हम लोग पिछला क्वार्टर देखेंगे उसके बाद और लास्ट ईयर का देखेंगे। तो सबसे पहले ऑपरेटिंग प्रॉफिट पे बात करते हैं लास्ट ईयर से। तो लास्ट ईयर जो था दोस्तों वो 210 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, यहाँ पे 238 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है, जो कि लास्ट ईयर से बहुत अच्छा है। और लास्ट क्वार्टर में बस एक करोड़ थोड़ा एक्स्ट्रा था। तो नॉर्मली हम लोग देखेंगे दोस्तों तो कंपनी को मिला जुला के जो है अभी हाल फिलहाल में 238, 234 इसके अराउंड परफॉर्म कर रही है और एक अच्छी जगह पे है। अब नेट प्रॉफिट में देखा जाए तो 121 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था लास्ट ईयर और इस बार जो है वो 135 करोड़ का हुआ है और पिछले क्वार्टर में भी 135 करोड़ का था, उससे पहले भी 135 करोड़ का था। मतलब कंपनी का एक तरीके से परफॉर्मेंस देखा जाए तो नॉर्मल है, जैसा पहले आ रहा था वैसा सेम अभी भी आया है, तो इसमें कुछ चेंजेस नहीं है और ये एक अच्छी कंडीशन में नजर आता है। प्रॉफिट लॉस बुक में देखिए दोस्तों तो यहाँ पे भी आपको दिखेगा 2010 से लेके करंट टाइम पीरियड तक का, और इसमें आपको दिखेगा 2012 के बाद से वापस से इस कंपनी ने एक अच्छा रैली बनाया और अभी जो है इसकी परफॉर्मेंस ऐसे बहुत ज़्यादा बढ़ नहीं रही है, पर धीरे धीरे आपको दिखेगा सेल इंक्रीज हो रही है और प्रॉफिट में भी इसके ग्रोथ है, जो कि एक अच्छी चीज़ है। जैसे कि लास्ट ईयर जो था 362 करोड़ का प्रॉफिट था, अभी जो चल रहा है वो 452 करोड़ का चल रहा है, तो अच्छा नंबर है, कंपनी में ग्रोथ है। ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो अच्छा है और इतना कुछ दिक्कत वाली बात नहीं है। अब इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पे बात कर लेते हैं तो आपको दिखेगा 53.66 परसेंट करंट टाइम का है प्रमोटर्स के पास है, एफ I D I के पास भी एक अच्छा नंबर है और पब्लिक के पास भी ठीक ठाक होल्डिंग आ जाती है। अदर्स में होल्डिंग में भी थोड़ा बहुत है, तो ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में भी इसके कोई दिक्कत नहीं है कंपनी को, इसीलिए मैं आप लोगों को बहुत बार रिकमेंड किया हूँ। अभी ये जो आपको डाउनफॉल दिख रहा है ये एक अच्छा है, आप लोगों के लिए मौका है। तो इसमें सारी चीज़ें जो चार्ट पे है मैंने ऑलरेडी सब नंबर फिट कर दिए हैं, ये पुराने वाले भी थे इसमें तो मैंने उनको उनको हटा के इसमें नए वाले जो अभी बताने हैं आप लोगों को मैंने वो फिट कर दिए हैं। तो अभी देखिए हम लोगों को रिजल्ट इसके पता लग गए हैं, तो हमको जो सपोर्ट मिल रहा है वो एक सौ चालीस रुपये पे है। बाई करने के लिए आपको जाना है तो आप इसको एक रुपये से लेके एक सौ पैंसठ रुपये के बीच में बाई कर सकते हैं। पहला टारगेट हो जाएगा 180 का, और इसको अगर आप लॉन्ग रख के चलते हैं तो हमको इसमें 212 तक का भी टारगेट दिखाई देता है, तो मैं वो भी मार्क कर देता हूं आप लोगों के लिए। दो सौ आठ रुपये नौ, दो सौ नौ रुपये के अराउंड, और फिर और लंबा आप होल्ड करते हैं तो दो सौ पैंतालीस रुपये के अराउंड टारगेट भी दिखेगा। और बड़े बड़े टारगेट भी इसमें मेंशन है, पहले से ही मैंने इसमें मार्क कर रखे हैं। तो फिलहाल दोस्तों यही था इस कंपनी को लेके अपडेट। अच्छी खासी इसमें आपको दिख रहा है करेक्शंस के साथ डिप भी है, तो 140 को सपोर्ट में ध्यान में रखते हुए आप इसमें खरीदने के लिए जा सकते हैं। नॉर्मल नंबर आए हैं, कुछ ज़्यादा अच्छा भी नहीं है, कुछ ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, मतलब जैसा पिछले दो क्वार्टरों से आ रहा है सेम वैसा ही रिजल्ट आया है, तो अच्छा नंबर कह लेंगे, क्योंकि लगातार कंपनी उसी लेवल पे परफॉर्म कर रही है जैसा करती हुई आ रही है, तो वो भी बहुत बड़ी बात होती है। तो यही टोटल अपडेट था FSL पे। Thanks for watching इस वीडियो, मिलते हैं आपको नेक्स्ट एक साथ नेक्स्ट वीडियो में।